दोस्तों welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं इस चैनल के ऊपर समय समय पर उन स्टॉक्स के बारे में बताता हूं टेक्निकल चार्ट्स के माध्यम से, जिन शेयर्स में मुझे ऐसा ऐसा लगता है कि अगर आप निवेश करते हैं तो आने वाले समय में आपको एक अच्छे रिवार्ड मिल सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन स्टॉक्स के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें मुझे ऐसा लगता है कि एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जो भी वीडियो हम लोग फ्यूचर में अपलोड करते हैं उसकी कोई वीडियो आप लोगों से मिस ना हो और आप ऐसे ही लर्न के साथ साथ अर्न भी करते रहें। उसके पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतर ऑफर है, जो भी हमारी पेड सर्विसेज हैं सेवन डेज़ के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको पूरे सेवन डेज़ के लिए जो भी कॉल जनरेट होती हैं हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताते हैं। सबसे पहला शेयर जो आता है वो है EIHOTEL, जिसमें आज हमको ओपन होते हुए देखने को मिलता है स्टॉक 145 के ऊपर। वहीं पर स्टॉक में 158 का हाई लगाया, लो है one fifty four, one forty four rupees ninety five पैसे, क्लोजिंग दी है 155। और यहाँ पर जो भी हमारी कॉस्ट बन रही है ये वही लेवल है जहाँ से आप इसको बिल्कुल सीएमपी के ऊपर बाय कर सकते हैं। अगर आप टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर नज़र डालें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टॉक में एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। ये वन डे कैंडल चार्ट है जहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट लग रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जो लेवल टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर दिख रहे हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहला जो टारगेट हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है वो है 158 रुपीज़ का। डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पर अच्छे खासे वॉल्यूम यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। उसके साथ साथ अगर इस लेवल को स्टॉक ब्रेक करता है तो यहाँ पर सेकेंड टारगेट रहने वाला है 162 रुपीज़ का, और तीसरा और चौथा टारगेट यहाँ पर 165 देन 170, जो कि आप टॉप पर देख सकते हैं। ये वो लेवल है जो आपको आने वाले ट्रेडिंग सेशन के अंदर देखने को मिल सकते हैं। बहुत ही अच्छा स्टॉक है, Swing trading के लिए ही आपको इस स्टॉक को बाय करना है। Disclaimer देना चाहता हूँ, सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, ये मेरी खुद की ओपिनियन है। एक बात आप, एक बार आप निवेश करने से पहले खुद की रिसर्च अवश्य कर लीजिएगा। अब यहाँ पर अगर सेकंड स्टॉक के बारे में हम बात करें तो इसका नाम है dbl, जिसको हम Dilip buildcon limited के नाम से भी जानते हैं। आज स्टॉक में अगर आप पिछले कुछ दिनों से देखिए तो काफ़ी अच्छा यहाँ गिरावट देखने को हमको मिली थी। अगर आप यहाँ पर आज के वॉल्यूम की बात करें तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम में हमको इंक्रीमेंट देखने को मिला है। वहीं पर स्टॉक आज ओपन होता है 221 के प्राइस के ऊपर।
और यहाँ पर हाई लगता है 237 का, लो 218 का है, क्लोज होता है 235 रुपीज़ के आसपास। अगर हम टेक्निकल चार्ट पर नज़र डालें तो यहाँ भी एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ स्टॉक जो है ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पर जो टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं वो सारे स्टॉक्स का जो भी लेवल है वो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो पहला लेवल यहाँ पर रहने वाला है 244, ये ब्रेक करता है तो 270, लेकिन ये 270 जो सिर्फ चार्ट के ऊपर है, लेकिन कुछ लेवल हैं इसके बीच के जो मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं नोट कर दे रहा हूँ, आप लोग जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और या तो कहीं पर नोटबुक में नोट कर लीजिए। तो सबसे पहला टारगेट यहाँ रखे रहने वाला है 244, जो कि आप लोग देख ही लिए हैं। ये ब्रेक करता है अगर तो 250, इसके बाद 260, तो ये वो लेवल हैं जिसके बाद ही आपको ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो इस स्टॉक को भी आप लोग चाहो तो अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए, सिर्फ लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। तीसरा जो स्टॉक आता है यहाँ पर, इसका नाम है DCW। ये एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करता है। बाकी जो पहला सेक्टर बताया था आपको स्टॉक EIHOTEL, वो आपको नाम से मालूम चल रहा होगा कि होटल सेक्टर का स्टॉक है। DBL एक इंफ्रास्ट्रक्चर का स्टॉक है। दिलीप बिल्डकॉन तीसरा जो स्टॉक है ये केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करता है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो आप ब्लू लाइन देख रहे हैं ये इसका 20 डेज एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। तो स्टॉक इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी कि इसमें एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ स्टॉक ऊपर की कोशिश, ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अगर स्टॉक ने 20 डेज EMA को सस्टेन कर लिया या इसके ऊपर सपोर्ट ले रहा है तो जो टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पर देखिए मैंने लाइन ड्रॉ कर रखी है। फर्स्ट टारगेट है 43 रुपीज़ का, ये ब्रेक होता है तो 46 का, अगर ये ब्रेक होता है तो यहाँ पर आप टॉप में देख सकते हैं कि 50 रुपीज़ का वो लेवल है जहाँ पर आपको डेफिनेटली ये स्टॉक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। यहाँ पर अगर आप इसके एसएल की बात करें तो जो इसका 20 डेज़ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, यानी कि ये हमें करीब करीब देखने को मिल रहा है 38 रुपीज़ के आसपास। तो यहाँ पर आपको 38 से लेकर 35 रुपीज़ तक का एसएल लेना है। एसएल थोड़ा डीप इसलिए दे रहा हूँ ताकि एसएल हिट होने की संभावनाएँ काफ़ी कम हों, क्योंकि यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो अगर आप मत को देखें तो रिस्क काफ़ी लो है और रिवार्ड्स काफ़ी ऊपर हैं। तो हमेशा मैं आप लोगों से कहता हूँ कि हमेशा उन स्टॉक्स के बारे में ट्रेड करिए, उन स्टॉक्स पर ट्रेड करिए जिसमें आपका रिस्क छोटा हो और रिवार्ड्स बड़े हों। तो मेरी नज़र में जो मेरे रडार पर ये स्टॉक आया है वो तीनों स्टॉक आपको बता चुके हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसके पहले भी हमने इस, इसी चैनल के ऊपर Neuland Lab, Chemcon chemical, K E C, Gujarat Fluorochemical, Kajaria, Arihant capital, D link, E-Mudhra, Bhagyanagar properties, इन सभी के ऊपर वीडियो बनाकर रखा हुआ है। इसके अलावा एजिस केमिकल और Clean Science, जिसमें कम से कम 70% स्टॉक्स में टारगेट जो भी हमने बताए थे वो अचीव्ड होते हुए देखने को मिल, मिले हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये मेरी कोशिश पसंद आ रही होगी और जो हमारे पुराने व्यूअर हैं उन्होंने इन स्टॉक्स में अच्छे खासे प्रॉफिट भी जनरेट किए होंगे। आप लोगों से एक गुजारिश है, प्लीज़ जो भी आपकी राय ओपिनियन रहा करे उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर ड्रॉप कर दिया करिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, हमें भी ल-, पता चले कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं और आप इससे कोई वैल्यू क्रिएट कर पा रहे हैं या नहीं। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।